दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं स्पाइडरमैन के फुल कस्टमाइजेशन के बारे में। वैसे तो मैंने स्पाइडरमैन का कस्टमाइजेशन पहले क्रिएट कर रखा है, ये कस्टमाइजेशन बहुत ही अलग होने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हो होम स्क्रीन डिजाइन कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। साथ ही बात करते हैं लॉक स्क्रीन के बारे में, तो वो भी आपको यहाँ पे फुल चेंज देखने को मिलेगा एंड कंप्लीट यूआई आपके सामने चेंज हो जाएगी। एंड इस सेटअप को हम KWGT से बनाएंगे, तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं एंड बात करते हैं कैसे आप इस सेटअप को क्रिएट कर सकते हो। तो सेटअप को क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पे कुछ बेसिक सेटिंग्स करना पड़ेगा। बेसिक सेटिंग्स क्या है, यहाँ पे आपको छह आइकन्स कुछ ऐसा ऐड करना है। स्क्रीन के ऊपर जूम इन करना, यहाँ पे आपको सेटिंग का आइकन देखने को मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करना, होम स्क्रीन लेआउट को फाइव इंटू सिक्स करना है। उसके बाद आप यहाँ पे डन कर देना एंड आप यहाँ पे छह आइकन्स ऐड कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पे डार्क मोड को इनेबल करना है एंड अब बारी आती है थीम्स को डाउनलोड करने की। तो आपको थीम स्टोर एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको फर्स्ट नंबर की थीम ब्लैक स्पाइडी V3 के नाम से देखने को मिल जाती है। बेसिकली स्पाइडरमैन की ओनली एक ही थीम अवेलेबल है थीम स्टोर पे एंड वो थीम ये वाली देखने को मिल जाती है। एंड इसके अलावा आपको और कोई थीम स्पाइडरमैन की देखने को नहीं मिलती थीम स्टोर पे। तो आप इसको अप्लाई कर लेना, यहाँ पे आप देख सकते हो एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। थीम को डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे डार्क मोड को इनेबल करना है। उसके बाद इस थीम को आप अप्लाई कर देना, आपके सामने थीम अप्लाई हो जाएगी। उसके बाद बारी आती है आइकन्स को चेंज करने की। तो आइकन्स को चेंज करने के लिए आपको यहाँ पे सर्च बार में डार्क टाइप करना पड़ेगा। यहाँ पे देखो मैंने डार्क टाइप किया, फर्स्ट नंबर पे आपके सामने थीम देखने को मिलेगी, इसको आप डाउनलोड कर लेना एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो, साथ ही यहाँ पे आप थीम का नेम देख सकते हो। थीम को डाउनलोड करने के बाद कस्टमाइज वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना, आइकन के ऊपर टिक लगा के इसको अप्लाई कर देना एंड आपके सामने जो आइकन्स देखने को मिलते हैं चेंज हो जाएंगे। उसके बाद बारी आती है लॉक स्क्रीन को चेंज करने की। तो लॉक स्क्रीन को चेंज करने के लिए बेसिकली आपको three D S I theme का यूज करना पड़ेगा। यहाँ पे आप नेम देख सकते हो एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम देख सकते हो। थीम को डाउनलोड कर लेना। उसके बाद आपके सामने लॉक स्क्रीन में ये वॉलपेपर शो होगा, इसको आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। तो Xiaomi की लॉक स्क्रीन का वॉलपेपर चेंज करने के लिए आपको एक ट्रिक का यूज करना पड़ेगा। कौन सी वो ट्रिक है, यहाँ पे मैंने वीडियो बना रखी है, आई बटन में आपको वीडियो मिल जाएगी, चेकआउट कर लेना। इसको देखने के बाद आप अपनी लॉक स्क्रीन का वॉलपेपर चेंज कर पाओगे। बट आप थीम्स को अप्लाई करोगे, आपको यहाँ पे जो कंट्रोल सेंटर देखने को मिलता है डिफॉल्ट हो जाएगा, तो आपको इसको वापस से रीचेंज करना पड़ेगा। तो इसको रीचेंज करने के लिए आपको वापस से ब्लैक स्पाइडी थीम को ओपन करना पड़ेगा। उसके बाद कस्टमाइज वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना, सिस्टम के ऊपर टिक लगा के इसको अप्लाई कर देना एंड सभी थीम्स आपके सामने अप्लाई हो जाएगी। उसके बाद बारी आती है यहाँ पे KWGT को यूज करने की। KWGT को यूज करने के लिए आपको दो एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा एंड आप क्या करना, प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे KWGT custom widget pro की सर्च करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे एप्लीकेशन देखने को मिल जाएगा KWGT custom widget maker and यहाँ पे पेड वर्जन मिलेगा। इसको आप गूगल से फ्री निकाल सकते हो या फिर आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पे आपको फ्री देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट एप्लीकेशन फिएस्ट KWGT के नाम से डाउनलोड करना है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। उसके बाद आप देखो बारी आती है यहाँ पे विजिट को ऐड करने की। तो थीम को डाउनलोड तो दोनों एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद आपको स्क्रीन के ऊपर जूम इन करना है, विजिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना, नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करना है। जैसे आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे आपके सामने यहाँ पे कस्टम विजिट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको जो वन रेशियो वन की विजिट देखने को मिलती है इसको आप यहाँ पे ऐड कर लेना। ऐड करने के बाद इसकी साइज को आप कुछ इतना रख लेना। उसके बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देखो यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद आपने जो फीएस्ट के डब्ल्यू जी टी डाउनलोड किया था आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो फर्स्ट नंबर की आपको यहाँ पे विजिट देखने को मिल जाती है। तो आप क्या करना है इस विजिट को एंड यहाँ पे आप सर्च कर लेना। उसके बाद आप देखो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे जो विजिट देखने को मिलती है फ्रेम के अंदर नहीं आ रही है, इसको आपको कस्टमाइज करना पड़ेगा। तो इसको कस्टमाइज करने के लिए आपको यहाँ पे थर्ड नंबर का ग्रुप देखने को मिल जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे जो आपको टेम्परेचर देखने को मिलता है वो सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ से इसको डिलीट कर देना। उसके बाद आपको यहाँ पे एक टेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद इसको भी यहाँ से आप डिलीट कर देना। डिलीट करने के बाद आपके सामने यहाँ पे स्टैक ग्रुप वन टू एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ओवरले ग्रुप देखने को मिलेगा। साथ ही यहाँ पे आपको फॉन्ट आइकन देखने को मिल जाएगा। अब देखो यहाँ पे आपको जो फर्स्ट नंबर का स्टैक ग्रुप देखने को मिलता है यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे पोजीशन के ऊपर क्लिक करना एंड इसको यहाँ पे आप डाउन कर लेना। डाउन करने के बाद इसकी साइज को आप थोड़ा सा इंक्रीज कर लेना, यहाँ पे मैं कर देता हूँ। एंड इसकी पोजीशन को आप थोड़ा सा और सेट कर लेना यहाँ पे कुछ इस टाइप से। उसके बाद बैक कर देना एंड यहाँ पे आपको जो सेकंड ग्रुप देखने को मिलता है सेम आपको यहाँ पे भी ये प्रोसेस करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने सभी ग्रुप्स को यहाँ पे सेट कर लिया। सेट करने के बाद आपके सामने यहाँ पे जो विजिट देखने को मिलती है कंप्लीट फ्रेम के अंदर आ जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे सेव का आइकन देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, वॉलपेपर को चेंज करना है। होम स्क्रीन का वॉलपेपर चेंज करने के लिए मैंने खुद से वॉलपेपर मॉडिफाई कर रखा है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। उसके बाद थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना, यहाँ पे सेट वॉलपेपर के ऊपर क्लिक करके इसको होम स्क्रीन के ऊपर अप्लाई कर देना एंड कंप्लीट आपका सेटअप यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। तो कंप्लीट थीम्स एंड वॉलपेपर्स को अप्लाई करने के बाद आप देख सकते हो आपके सामने होम स्क्रीन डिजाइन कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको जो विजिट देखने को मिलती है वो भी कंप्लीट चेंज हो जाएगी। बात करें कंट्रोल सेंटर के बारे में तो मैंने आपको बताया था यहाँ पे स्पाइडरमैन की ओनली एक ही थीम अवेलेबल है थीम स्टोर पे एंड आपको ये वाली थीम देखने को मिलती है। अगर आपको डाउनलोड करना है इस थीम को तो कर सकते हो, या फिर आपके पास कोई मिनिमल थीम है तो आप उसको भी ट्राई कर सकते हो। अब बात करते हैं सबसे प्रीमियम फीचर के बारे में, वो इसका लॉक स्क्रीन। जैसा आप इसको ऑन करोगे आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे व्यू देखने को मिलेगा। तो बस फिलहाल वीडियो में इतने। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना एंड अभी तक आपने ककाशी का फुल सेटअप नहीं देखा तो एंड स्क्रीन में आपको वीडियो मिल जाएगी, चेकआउट कर सकते हो।